सो गाइस, आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे एक NGO बनाने से लेकर फाइनल 80G 12A का registration कैसे लिया जाता है। मतलब आपने NGO कोई फॉर्म कर रहे हैं आप, तो उसके बेसिक क्या स्टेप्स होंगे उसके बारे में डिस्कस करेंगे। उसके बाद प्रोविजनल अप्लाई कब कर सकते हैं कब नहीं कर सकते हैं उसके बारे में बात करेंगे। साथ ही फाइनल अप्लाई कैसे कर सकते हैं कब कर सकते हैं उसके बारे में बात करेंगे। और फाइनल registration जो आपको मिलेगा वो कैसे मिलेगा उसके बारे में, क्या हमें कोई हियरिंग पे जाना पड़ेगा, डिटेल में दोस्तों समझेंगे। तो वीडियो होने वाली है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, इसलिए वीडियो को स्किप नहीं करना है, एंड तक देखना है। तो अगर आप चैनल पर नए हो तो वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नीचे लाल बटन उसको दबाएं ताकि कोई भी वीडियो आए तो आपको सबसे पहले मिले। नमस्कार, मैं दीपक बैंसला आपका स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल पर। और अगर आपने अभी तक हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं करा है तो क्लिक करें और ज्वाइन करें। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया क्योंकि वहां पे आपको मिलेगी डेली फाइनेंस और tax related updates. So guys, recently मेरे पे बहुत सारे कमेंट आए, बहुत सारे क्वेश्चन आए कि सर आपने ये तो बता दिया कि फॉर्म कैसे अपलोड करने हैं या फाइनल कैसे अपलोड करना है, आप सर ये बताओ पूरा complete step by step process बताओ, क्योंकि बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन है कि सर हमने NGO बनानी है तो पहले उसका स्टेप क्या होगा, फिर क्या 80G 12A अभी लेना है या रुक के ले, फिर उसके बाद क्या फाइनल जो अप्रूवल लेना है वो कब लेना है। लोगों को बहुत कंफ्यूजन है दोस्तों। क्या हमें प्रैक्टिकली हम एज एन एसएससी या हम एज NGO जो भी ट्रस्टी जो भी मेंबर हैं, क्या खुद जाके भी अपना फाइनल registration ले सकते हैं? दोस्तों मेरे को बहुत सारे क्वेश्चन आए। तो सबसे पहले बात करता हूं कि NGO बारे में। देखिए, अगर आप कोई भी चैरिटेबल एक्टिविटी करना चाहते हैं, कोई भी रिलीजियस धार्मिक काम करना चाहते हैं, सामाजिक कार्य करना चाहते हैं, तो दोस्तों उसके लिए आपको NGO फॉर्म करनी होती है। सो इन सबको बनाने के दोस्तों यहाँ पे तीन तरीके हैं। या तो आप उसको सेक्शन 8 कंपनी बना सकते हो, या उसको सोसाइटी बना सकते हो, या आप उसको ट्रस्ट बना के काम कर सकते हो। ये तीनों ही बेसिकली NGO का रूप कहे जाते हैं। ठीक है, अब मैं पहले बात करता हूं सोसाइटी की। सोसाइटी आपकी स्टेट लेवल बन सकती है, सोसाइटी आपकी सेंट्रल लेवल बन सकती है। स्टेट लेवल बनाना चाहते हो तो कम से कम 7 लोग चाहिए सेम स्टेट के, और अगर सेंट्रल लेवल बनाना चाहते हो रजिस्टर्ड सोसाइटी सेक्शन 1860 के अंदर जो आपकी रजिस्टर्ड होना चाहिए, तो उस केस में आपको डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स के 7 लोग चाहिए होंगे, तो वो आपकी सेंट्रल लेवल बन जाएगी, यानी कि वो आपका ऑल ओवर इंडिया काम करेगी। स्टेट वाली वो लिमिटेड टू क्या होगी, आपकी स्टेट में काम करेगी। ऐसे अगर आप सेक्शन 8 कंपनी बनाना चाहते हो तो आपकी वो ऑल ओवर इंडिया काम करेगी, और ये आपकी एमसीए के द्वारा बनाई जाती है, यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स। जैसे एक तरह से जो प्राइवेट कंपनीज बनाई जाती है वैसे ही इसका प्रोसेस रहता है, लेकिन ये इजी प्रोसेस है। और मैं हमेशा रिकमेंड भी सेक्शन 8 कंपनी करता हूं क्योंकि आप उसमें by default all over India काम कर सकते हो इजीली। और तीसरा, आपका कोई भी ट्रस्ट, कोई भी रजिस्टर्ड ट्रस्ट बना के आप जो है अपना काम स्टार्ट कर सकते हो, कोई भी चैरिटेबल एक्टिविटीज, रिलीजियस एक्टिविटीज और अपनी जो भी सोशल एक्टिविटीज है वो कर सकते हो। अब नेक्स्ट पॉइंट आता है कि सर हमने NGO तो फॉर्म कर ली, NGO फॉर्म करने के बाद उसका आपने पैन नंबर अप्लाई कर दिया, आपका बैंक अकाउंट खुल गया, तो क्या अब हम 80G 12A provisional apply कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हो, उसके तुरंत बनने के बाद ही आप कर सकते हो। लोगों को इसमें कंफ्यूजन है कि सर वेट करना पड़ेगा, एक्टिविटी नहीं।
आपकी NGO नहीं बनी है, फटाफट आप प्रोविजनल अप्लाई कर सकते हो 80G 12A। और ध्यान रहे, मैंने पुरानी वीडियोस में बताया हुआ है कि अगर आपको 80G और 12A अप्लाई करना है तो दोस्तों वो आपको सेपरेट दो फॉर्म यहां पे अपलोड करने पड़ेंगे, दो फॉर्म टेन ए आपको अपलोड करने पड़ेंगे। एक फॉर्म टेन ए से काम नहीं चलेगा, आपको दो सेपरेट फॉर्म टेन ए अप्लाई करने पड़ेंगे, 80G के लिए अलग और 12A के लिए अलग, जिसके मैंने ये दोनों वीडियोस बनाई हुई है, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, पूरा कंप्लीट प्रोसेस बता रखा है, वीडियो को रेफर कर। अब जब आपके पास प्रोविजन आ जाएगा तो लोगों को दोस्तों यहाँ पे कंफ्यूजन होती है कि सर इसमें तो लिखा है कि ये पूरा तीन साल के लिए वैलिड है, वो मैक्सिमम पीरियड लिखा है। जैसे मैंने यहाँ पे एक ऑर्डर की कॉपी खोल रखी है, वो मैक्सिमम पीरियड है कि आपका तीन साल के लिए एप्लीकेबल होगा, वो मैक्सिमम पीरियड है। इसका मतलब क्या है, तीन साल से कम के लिए भी एप्लीकेबल हो सकता है। कब? अगर आपकी NGO आपकी एक्टिविटी स्टार्ट कर देती है, आपकी charitable activity, social activities, research, जिस पर्पस के लिए आपने बनाई है, अगर वो एक्टिविटी आपकी NGO स्टार्ट कर देती है तो उस केस के अंदर वो जो आपका registration मिला हुआ है 80G 12A का, वो सिर्फ मैक्सिमम आपका छह महीने के लिए वैलिड रहेगा। यानी कि जब भी आप मान लो आपने अप्रैल 2023 के अंदर आपने NGO बना ली और मई के अंदर आपने प्रोविजन अप्लाई कर दिया, जून में आपको प्रोविजन मिल गया जून 2023 में, तो जून 2023 में आपने प्रोविजन ले लिया, आपने कोई एक्टिविटी स्टार्ट नहीं करी तो तीन साल के लिए पूरा वैलिड रहेगा। लेकिन आपने सितंबर में एक्टिविटी स्टार्ट कर दी तो सितंबर के छह महीने लगा लो, तो वहां पे आपको उस छह महीने के अंदर within six month of starting the activities आपको क्या करना पड़ेगा, अपना फाइनल अप्लाई करना पड़ेगा। अब फाइनल कैसे अप्लाई करते हैं फॉर्म टेन ए बी के अंदर, दोस्तों इसके लिए मैंने अलग से वीडियो बनाई हुई है, आप ये वीडियो रेफर कर सकते हैं। इसके इसमें भी दोस्तों हमारे दो फॉर्म जाएंगे, दो फॉर्म टेन ए बी जाएंगे, एक जाएगा 80G के लिए, एक जाएगा 12A के लिए। वीडियो रेफर कर सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया। अब जो नेक्स्ट स्टेप आता है, जो लोगों का सबसे ज्यादा पूछे वाला क्वेश्चन है कि सर अब क्या करना है, अब जो फाइनल मिलना है उसके लिए क्या हमें वेट करना है या हमारे पास कोई फोन आएगा, कोई ईमेल आएगी, क्या प्रोसेस है। दोस्तों देखिए आपको समझना पड़ेगा ये ऑनलाइन प्रोसेस है, राइट। प्रोविजनल तो हमें ऑनलाइन आराम से मिल सकता था, जो कि हमारा सीपीसी बैंगलोर प्रोसेस कर रहा है, सारी जितने भी आपके एप्लीकेशंस जा रही हैं। लेकिन जो फाइनल अप्रूवल है दोस्तों वो आपका जुरिडिक्शनल जो भी कमिश्नर ऑफ इनकम टैक्स होगा वो देगा। इसका मतलब जब आपने फाइनल फॉर्म टेन ए बी डाल दिया है तो वहां पे आपको वेट करना है एक महीना, दो महीना, तीन महीना, चार महीना प्रैक्टिकली लग सकते हैं, क्योंकि मैक्सिमम पीरियड यहाँ पे छह महीने का है कि छह महीने के अंदर जब आप एप्लीकेशन डाल दोगे टेन ए बी की तो प्रिंसिपल कमिश्नर को वहां पे रिवर्ट करना पड़ेगा छह महीने के अंदर। अब वो रिवर्ट दोस्तों क्या होगा, वो रिवर्ट होगा हियरिंग की डेट। बेसिकली आपको क्या है, हियरिंग पे बुलाया जाएगा, उसमें लिस्ट ऑफ Documents लिखी रहेगी, जो कि टेक्निकल, काफी सारे टेक्निकल Documents होते हैं। तो मैं आपसे सजेस्ट करूंगा कि खुद आप नहीं कर पाएंगे इसको, आपको किसी प्रोफेशनल की, किसी चार्टर्ड अकाउंटेंट की हेल्प लेनी पड़ेगी। और दोस्तों अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है फाइनल registration में या अपनी NGO के कंप्लायंसेस के बारे में, तो आप जितने नंबर पे कॉल कर सकते हैं, हमारी टीम से बात कर सकते हैं। तो जब आप ये आपके पास हियरिंग की डेट आएगी दोस्तों, तो हियरिंग में आपके पास क्या आएगा, ऑनलाइन ईमेल आ जाएगी या पोर्टल पे लॉगिन करके चेक कर सकते हैं, जहां पे आपको लेटर आ जाएगा हियरिंग के लिए। फिर वहां पे आपको दोस्तों हियरिंग पे वहां पे पेश होना पड़ेगा, आपको जाना पड़ेगा।
फेस टू फेस वहां पे Documents की वेरिफिकेशन करानी पड़ेगी। 80G 12 के लिए दोस्तों आपकी सेपरेट आएगी, ये ध्यान रहे। 80G 12 जो आपने अप्लाई करे हैं दोनों के लिए सेपरेट दो हियरिंग आएगी, एक हियरिंग नहीं आएगी। 80G के लिए अलग हियरिंग होगी, 12 के लिए अलग हियरिंग होगी, जिसमें आपके पास लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट रहेगी, जो कि दोस्तों नॉर्मली लगभग लगभग 25 Documents है जो आपको तैयार करने हैं, जो मेरा प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस रहा है। तो उसके बेसिस पे फिर वो आप Documents तैयार करोगे, सर्टिफाई करोगे, उसके बेसिस पे वो दोस्तों Documents आपके पेश होंगे। कमिश्नर ऑफ इनकम टैक्स जो भी आपका ज्यूरिडिक्शन ऑफिसर होगा वहां पे आपको उनको रिव्यू करवाना है। अगर वो डॉक्यूमेंट सही है, जेन्युइन एक्टिविटीज है, तो आपको ग्रांट हो जाएगा विद इन एक महीने या दो महीने के अंदर। अगर नहीं है तो वो आपका रिजेक्ट भी हो सकता है। और रिजेक्शन के केस में दोस्तों फिर आपको जब अगर आप अप्लाई करते हो दोबारा तो उस केस में प्रॉब्लम आती है। तो इस चीज का ध्यान रहे और आपको वेट करना पड़ेगा दो महीने चार महीने का, जिसके बाद आपको फाइनल अप्रूवल मिलेगा जो आपका पूरा पांच साल के लिए वैलिड होगा। और फिर जब वो पांच साल आपको एक्सपायर होने वाले होंगे तब फिर आपको उससे छह महीने पहले आपको फाइनल के लिए अप्लाई करना है दोबारा से, बेसिकली रिन्यूअल के लिए अप्लाई करना है टेन ए बी के अंदर। तो दोस्तों मैंने इसमें आपको वीडियो पूरा कंप्लीट बताया, NGO बनाने से लेकर प्रोविजन लेना है, फाइनल लेना है, फाइनल के बाद की क्या कहानी है। तो आशा करता हूं वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको इस वीडियो कुछ भी क्वेरी, कुछ भी सजेशन है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं, हमारी टीम आप तक पहुंचकर उसे अप्लाई करेगी। और इस वीडियो ने आपको कुछ ना कुछ सोल्यूशन प्रोवाइड किया होगा, इसलिए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नीचे लाल बटन को दबाएं ताकि ऐसी वीडियो आपको टाइम टाइम पे मिलती रहे। Thank you.